हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान प्लस पर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पीईटी को अंतिम मंजूरी मिल गई है। शासनादेश आज जारी हो हो जाएगा। पंद्रह सोलह मई को परीक्षाएँ हो सकती हैं। ऑनलाइन आवेदन जल्द शुरू हो जाएँगे। ये होगा भर्ती का पाठ्यक्रम, नई भर्ती प्रक्रियाएँ शुरू। चलिए खबर को हम विस्तार से देख लेते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं समूह गा भर्ती प्रक्रिया परीक्षा के लिए पाठ्यक्रम को मंजूरी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने समूह गा के पदों पर भर्ती के लिए होने वाली प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पे ई टू ई के पाठ्यक्रम और परीक्षा कार्यक्रम को मंजूरी दे दी है। तो अच्छी बात है कि परीक्षा कार्यक्रम को भी मंजूरी दी गई है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने समूह गा के पदों पर भर्ती के लिए प्रारंभिक अर्हता परीक्षा का पाठ्यक्रम और परीक्षा कार्यक्रम बताते हुए शासन को मंजूरी के लिए भेजा था। इसमें हमने आपको पहले बताया कि कार्यक्रम भी है, यानी कि कब परीक्षाएँ होंगी, कब रिजल्ट आएगा, ये सारी चीज़ें भी उसमें बताई गई हैं। सूत्रों के मुताबिक कार्मिक विभाग के प्रस्ताव को मुख्यमंत्री ने मंजूरी दे दी है। पाठ्यक्रम को अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की वेबसाइट पर ऑनलाइन किया जाएगा। अर्हता परीक्षा सौ अंकों की दो घंटे की होगी, जिसमें निगेटिव मार्किंग की व्यवस्था की गई है। परीक्षा तिथियों की घोषणा भी जल्द कर दी जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट पे, जिससे कि अभ्यर्थी देख सकेंगे, परीक्षा फॉर्म भर सकेंगे और परीक्षा दे सकेंगे। उसके बाद नई जो भर्तियां आएंगी उस पर आप शामिल हो सकेंगे। यहाँ पे ठीक एक और खबर है, पाठ्यक्रम को योगी की मंजूरी पीईटी के। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा अपनाई गई द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली के प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी कराए जाने का रास्ता साफ हो गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आयोग की ओर से प्रस्तावित पाठ्यक्रम और परीक्षा कार्यक्रम को मंजूरी दे दी है। मुख्यमंत्री की मंजूरी के बाद शुक्रवार को इस बारे में शासनादेश जारी होने की संभावना है। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा दो घंटे की होगी, सौ सवालों का प्रश्न पत्र होगा। प्रत्येक प्रश्न के गलत उत्तर देने पर एक चौथाई निगेटिव मार्किंग होगी। परीक्षा अप्रैल मई में हो सकती है। आयोग की ओर से बीती दस फरवरी को मुख्यमंत्री के सामने पीईटी का पाठ्यक्रम प्रस्तुत किया गया था, जिसमें कुछ संशोधन के निर्देश के बाद आखिरकार कल मंजूरी मिल गई है। तो जो आयोग ने शासन के सामने परीक्षा कार्यक्रम रखा है, उसमें जो पीईटी की परीक्षा कराने का जो प्रस्ताव है वो पंद्रह सोलह मई को रखा है, क्योंकि उसके पहले जो है प्रधानी के चुनाव हैं, उसके बाद यूपी बोर्ड की परीक्षाएँ हैं तो पंद्रह सोलह मई को यूपी ट्रिपल एस सी परीक्षा कराने का अभी तक प्रस्ताव रखा है। तो पंद्रह और सोलह मई को आपकी जो पीईटी की प्रारंभिक परीक्षा हो सकती है। उसके बाद जून में रिजल्ट जारी करने की पूरी पूरी तैयारी है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा। और उम्मीद है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अब अंतिम मंजूरी मिलने के बाद अगले हफ्ते से ऑनलाइन आवेदन शुरू कर देगा। जी हाँ, बड़ी खबर आप सभी के लिए मिल रही है कि ऑनलाइन आवेदन जल्द होंगे। पाठ्यक्रम आपको पता ही चल गया है कि अब इंग्लिश भी पूछा जाएगा पाँच नंबर का, और नई भर्ती प्रक्रियाएँ पीईटी के परीक्षा और रिजल्ट आने के बाद ही नए फॉर्म अब आएंगे। तो सभी लोग हो जाएं तैयार, अपनी तैयारी को अंतिम रूप दे दें। इसी आशा तथा उम्मीद के साथ इस वीडियो में इतना ही। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।